सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग वायु पुराण से ये कथा सुनेंगे। यह कथा बड़ी धार्मिक है, मार्मिक है तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। महर्षि याज्ञवल्क्य का शास्त्र ज्ञान और ब्रह्म ज्ञान अपूर्व है। याज्ञवल्क्य के वंशज होने के कारण इनका नाम याज्ञवल्क्य पड़ा। इनके पिता का नाम ब्रह्मा था। एक बार राजा जनक ने यज्ञ का आयोजन किया। उस यज्ञ में हजारों ऋषि पधारे। राजा जनक ने यह जानना चाहा कि उपस्थित ऋषियों में सर्वश्रेष्ठ ब्रह्मज्ञानी कौन है। इसके लिए राजा ने एक उपाय किया। उन्होंने एक हजार गौओं को गौशाला में रोक लिया। प्रत्येक गाय के सींगों में दस दस पाद सुवर्ण बांधे हुए थे। राजा ने हाथ जोड़कर ऋषियों से कहा, मैं आप लोगों की शरण में हूँ। आप सब के सब महान विद्वान हैं। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों में जो सबसे बड़े ब्रह्मनिष्ठ हो, वे इन गौओं को ले जाएं। सभी विद्वान थे, सभी ज्ञानी थे। प्रत्येक ने चाहा कि यह धन हमें प्राप्त हो जाए।
किंतु किसी ब्राह्मण का साहस नहीं हुआ। तब महर्षि याज्ञवल्क्य ने अपने ब्रह्मचारी को आदेश दिया कि इन गौओं को हाँक ले चलो। यह सुनकर उपस्थित ब्राह्मणों में हलचल मच गई। सब कह रहे थे कि यह हम सब में अपने को ब्रह्मनिष्ठ कैसे कह रहा है। विदेहराज जनक के होता अश्वश याज्ञवल्क्य, क्या हम लोगों में तुम ही ब्रह्मनिष्ठ हो? याज्ञवल्क्य ने कहा, ब्रह्मनिष्ठों को मैं नमस्कार करता हूँ। मैं तो गौओं की ही इच्छा करता हूँ। लोगों में क्रोध का संचार बढ़ता गया। याज्ञवल्क्य ने प्रसन्नता के साथ कहा, आप लोग क्रोध न करें, जो चाहे मुझसे पूछ सकते हैं, आप प्रश्न कर सकते हैं। फिर तो एक ओर सारे ऋषि हो गए और दूसरी ओर अकेले याज्ञवल्क्य। एक एक कर ऋषियों ने याज्ञवल्क्य से गहन से गहन प्रश्न किया। महर्षि याज्ञवल्क्य ने सबका सटीक उत्तर दिया। उसके बाद याज्ञवल्क्य की बारी आ गई।
उन्होंने पृथक पृथक प्रश्न पूछे, किंतु उनमें से एक ने भी कोई उत्तर नहीं दिया। उनमें शाकल्य प्रधान थे। वे बहुत क्रुद्ध हुए और बोले, तुम हम लोगों को तुच्छ समझकर सब धन अकेले हड़प लेना चाहते हो। मेरे प्रश्नों का तो उत्तर दो। महर्षि याज्ञवल्क्य ने उनके सभी प्रश्नों का सटीक उत्तर दिया। याज्ञवल्क्य जी उत्तर देते जाते और शाकल्य भिन्न भिन्न प्रश्न पूछते जाते। तब याज्ञवल्क्य जी ने कहा, तुमने जो हजारों प्रश्न कर लिए, पर अब तुम मेरे एक प्रश्न का उत्तर दो। याज्ञवल्क्य जी ने एक प्रश्न किया जिसका समाधान न हो सका। अतः शाकल्य वहीं ढेर हो गए। तब सब और सभी लोग डर कर चुप हो गए। प्रश्नोत्तर समस्या के समाधान के लिए होना चाहिए, विवाद के लिए नहीं, झगड़े के लिए नहीं, परस्पर द्वेष के लिए नहीं। शाकल्य को उत्तर पाकर संतुष्ट होकर सत्य वस्तु को मान लेना चाहिए, क्योंकि वाद सत्य अर्थ के बोध के लिए ही होता है। इस कथा से यही शिक्षा मिलती है कि वाद से जब सत्य का पता लग जाए तब झट से उसे स्वीकार कर लेना चाहिए।
भले ही उससे आपका बहुत पुराना मत खंडित क्यों न हो जाए। तो यह वायु पुराण से हम लोग एक ब्रह्मज्ञानी तपस्वी याज्ञवल्क्य जी के उन्हीं की कथा को जाने और समझें। यह वायु पुराण से कथा थी। याज्ञवल्क्य जी ने हजारों ऋषियों के प्रश्नों का उत्तर अकेले दिया और विजयी भी हुए, क्योंकि उनके अंदर ज्ञान था। तो यह वायु पुराण से कथा रही। इसी कड़ी में एक कथा स्कंद पुराण से भी सुनते हैं। यह कथा भी बड़ी धार्मिक, मार्मिक और आध्यात्मिक है। इस कथा को भी बड़े ध्यान से आप सुने। एक बार महर्षि आपस्तम्ब ने जल में ही डूबे रहकर भगवत भजन करने का विचार किया। वे बारह वर्षों तक नर्मदा और मत्स्या संगम में संगम के जल में डूबकर भगवान का स्मरण करते रहे। जल में रहने वाले जो जीव थे, वे उनको बड़े प्रिय हो गए। तदनंतर एक समय मछली पकड़ने वाले बहुत से मल्लाह वहाँ आ गए। उन्होंने वहाँ अपने जाल को फैलाया और मछलियों के साथ महर्षि को भी खींच लाए। मल्लाहों की दृष्टि जब मुनिवर पर पड़ी तो वे भय से व्याकुल हो उठे और उनके चरणों में गिरकर क्षमा याचना करने लगे। मुनि ने देखा कि इन मल्लाहों द्वारा यहाँ की मछलियों का बहुत बड़ा संहार हो रहा है। अतः सोचने लगे, अहो, स्वतंत्र प्राणियों के प्रति यह निर्दयतापूर्ण अत्याचार और स्वार्थ के लिए उनका बलिदान कैसे शोक की बात है। भेद दृष्टि रखने वाले जीवों के द्वारा दुख में डाले गए प्राणियों की ओर जो ध्यान नहीं देता, उससे बढ़कर क्रूर निर्दयी इस संसार में दूसरा कौन है। ज्ञानियों में भी जो केवल अपने ही हित में तत्पर है, वह श्रेष्ठ नहीं है, क्योंकि ज्ञानी पुरुष भी जब स्वार्थ का आश्रय लेकर ध्यान में स्थित होते हैं, तब इस जगत के दुखी प्राणी किसकी शरण जाएं। जो मनुष्य स्वयं अकेला ही सुख भोगना चाहता है, मुमुक्षुजन उसे पापी से भी महापापी बतलाते हैं। वह कौन सा उपाय है जिससे इनका सारा पाप ताप मेरे ऊपर आ जाए और मेरे पास जो कुछ पुण्य हो वह इनके पास चला जाए। इन दरिद्र विकलांग दुखी प्राणियों को देखकर भी जिनके हृदय में दया नहीं उत्पन्न होती, वह मनुष्य नहीं राक्षस है। जो समर्थ होकर भी संकट में पड़े भय विह्वल प्राणियों की रक्षा नहीं करता, वह उनके पापों को भोगता है। इसलिए जो कुछ हो, मैं इन मछलियों को दुख से मुक्त करने का कार्य छोड़कर मुक्ति को भी वर्णन नहीं करूँगा। स्वर्गलोक की तो बात ही क्या। इधर यह विचित्र समाचार वहां के राजा नाभाग को मिला। वे भी अपने मंत्री पुरोहितों के साथ दौड़े घटनास्थल पर पहुँचे। उन्होंने देवतुल्य महर्षि की पूजा की और पूछा, महाराज, मैं आपकी कौन सी सेवा करूँ? आप बोले, जो ऋषि थे बोले, राजन, यह मल्लाह बड़े दुख से जीविका चलाते हैं। इनके जीवन में संकट है। इनका भरण पोषण कैसे हो? इन्होंने मुझे जल से बाहर निकालकर बहुत बड़ा श्रम किया है। अतः जो मेरा उचित मूल्य हो, वह इन्हें दे दीजिए। नाभाग ने कहा, मैं इन मल्लाहों को आपके बदले एक लाख स्वर्ण मुद्राएँ देता हूँ। महर्षि ने कहा, मेरा मूल्य एक लाख मुद्राएँ ही नियत करना उचित नहीं होगा। मेरे योग्य जो मूल्य हो, वह इन्हें अर्पण करो। नाभाग बोले तो इन निषादों को एक करोड़ दे दिया जाए या और अधिक भी दिया जा सकता है। महर्षि ने कहा, तुम ऋषियों के साथ विचार करो, कोटि मुद्राएँ या तुम्हारा राज्यपाट, यह सब मेरा उचित मूल्य नहीं है। महर्षि की बात सुनकर मंत्रियों और पुरोहितों के साथ राजा बड़ी चिंता में पड़ गए। इसी समय महातपस्वी लोमस ऋषि वहाँ आ गए। उन्होंने कहा, राजन, भय न करो, मैं मुनि को संतुष्ट कर लूँगा। तुम इनके लिए मूल्य के रूप में एक गौ, दे दो, क्योंकि ब्राह्मण सब वर्णों में उत्तम है। उनका और गौओं का कोई मूल्य नहीं आंका जा सकता। लोमश जी की यह बात सुनकर नाभाग बड़े प्रसन्न हुए और हर्ष में भरकर बोले, भगवान उठिए उठिए, यह आपके लिए योग्यतम मूल्य उपस्थित किया गया है। महर्षि ने कहा, अब मैं प्रसन्नतापूर्वक उठता हूँ। मैं गौओं से बढ़कर दूसरा कोई ऐसा मूल्य नहीं देखता जो परम पवित्र और पापनाशक हो। यज्ञ का आदि, अंत और मध्य गौओं को ही बताया गया है। ये दूध, दही, घी और अमृत सब कुछ देती हैं। ये गौएँ स्वर्गलोक में जाने के लिए सोपान हैं। अस्तु, अब ये निषाद इन जलचारी मछलियों के साथ सीधे स्वर्ग में जाएं। मैं नरक को देखूं या स्वर्ग में निवास करूं, किंतु मेरे द्वारा जो कुछ भी पुण्य कर्म बना हो उससे ये सभी दुखहर्ता प्राणी शुभ गति को प्राप्त हो। तदनंतर महर्षि के सत्संकल्प एवं तेजोमयी वाणी के प्रभाव से सभी मछलियां और मल्लाह स्वर्गलोक में चले गए। विभिन्न प्रकार के उपदेशों द्वारा लोमश जी तथा आपस्तम्ब जी राजा को बोध प्राप्त कराया और राजा ने भी धर्ममयी बुद्धि अपनाई। अंत में दोनों महर्षि अपने अपने आश्रम को चले गए। तो यह स्कंद पुराण से कथा रही। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।